आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों बधाई हो, भारत को final batch of Apache helicopter, जिनको टैंक हेलीकॉप्टर्स कहते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है। जैसे जमीन पे टैंक का काम करता है ना, हवा में ये हेलीकॉप्टर्स काम करते हैं। ये है अपाचे। बहुत आप देखिएगा इनकी इमेजेस कैसे काम करते हैं, मजा आ जाएगी आपको। तो भारत को ये मिल गया, अब हम और ज्यादा सुरक्षित और एग्रेसिव भी हो गए हैं। तो हम बात करेंगे अपाचे हेलीकॉप्टर की और चिनुक हेलीकॉप्टर की जो भारत को मिले हैं। इंडिया और चाइना की बॉर्डर टसल आप देख ही रहे हैं। अब हालांकि जो टॉक्स हुई हैं उसमें दोनों से, मतलब ये डी एस्केलेशन हो गया है दोनों ही जगह से, और ये बिल्कुल अच्छा नहीं हुआ। चाइना ने एक तो हमको कोरोना दिया, ऊपर से इतनी ज़्यादा एग्रेसिव। एनीवे, हम देखेंगे कि भारत को जो Apache Helicopters मिले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टूडेंट्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। StudyIQ के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, आप StudyIQ का ऐप डाउनलोड करें, वहां पे आप इन कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, गुरु दक्षिणा है ये, सिर्फ एक सेकंड लगेंगे। फिर बेल आइकन दबाइए, नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। तो ये देख लीजिए, ये है चिनुक हेलीकॉप्टर्स। तो भारत को दोनों हेलीकॉप्टर मिल गए, अपाचे भी मिल गया, चिनुक भी मिल गया, ठीक है ना। हालांकि चिनुक जो है दोनों ही को, अपाचे और चिनुक को दोनों ही को बोइंग ने हैंडओवर किया है, ठीक है ना। अपाचे हेलीकॉप्टर्स बचे हुए थे, चिनुक हेलीकॉप्टर जो है अपाचे अटैकिंग होते हैं, चिनुक हेलीकॉप्टर जो है ना वो हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर्स होते हैं, ठीक है ना। लिफ्ट करने में, एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में काम आते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। एयर लिफ्टिंग होती है ना, आपको पता ही है कि जो जो जैसे जो आर्मी होती है, ठीक है, और जो आर्मी के वेपन्स होते हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना होता है, तो ये हेलीकॉप्टर बहुत काम में आते हैं। डिजिटल कॉकपिट मैनेजमेंट सिस्टम होता है, एडवांस्ड कार्गो हैंडलिंग capabilities होती है, बहुत ही एडवांस्ड लेवल के हेलीकॉप्टर्स है ये, ठीक है ना। और आपको पता है इसको कहां डिप्लॉय किया है, नॉर्दर्न और ईस्टर्न रीजन में इसको डिप्लॉय किया है, ताकि एक तरफ पाकिस्तान पे नजर रखी जा सके और एक तरफ चाइना पे नजर रखी जा सके, ठीक है ना। जब पड़ोसी इतने शैतान हो तो आप क्या कर सकते हैं, आपको फिर स्ट्रांग बनना ही पड़ेगा, ठीक है ना। तो बोइंग इसको सप्लाई करती है, अपाचे भी बोइंग ने सप्लाई किया और चिनुक को भी बोइंग ने सप्लाई किया। देखिए एमआई हेलीकॉप्टर जो हैं, जो रशिया ने दिए थे एमआई थर्टी फाइव, अब वो रिटायर हो रहे हैं, ठीक है, वो बूढ़े हो चुके हैं। हालांकि रशिया और अमेरिका के, रशिया के हेलीकॉप्टर ज्यादा खतरनाक होते हैं और अमेरिका के भी हेलीकॉप्टर ज्यादा खतरनाक होते हैं। तो अब हमने अपाचे ले लिया, ठीक है। अब अपाचे बाइक मत समझ लीजिएगा, वो बाइक ले ली। <laughs> एनीवे, ये क्या गंदा जोक मारा मैंने। तो अपाचे की बात करें तो ये जो हेलीकॉप्टर्स हैं, तो पहले अपाचे की थोड़ी बात कर लेते हैं कि हेलीकॉप्टर्स क्या हैं, ठीक है। देखिए, अपाचे को टैंक हेलीकॉप्टर्स या अटैक हेलीकॉप्टर्स भी बोला जाता है, ठीक है ना। इनका पूरा नाम है A H sixty four E Apache helicopters, ठीक। कोई भी वेदर हो, किसी भी तरीके की टेरेन हो, दिन हो रात हो, अक्सर रात में हेलीकॉप्टर्स उड़ नहीं पाते हैं, ठीक है। हमको ये 1971 में देखने को मिला था, रात में कुछ हेलीकॉप्टर्स ऐसे हैं जो उड़ नहीं, जिनकी रात में लड़ने की capabilities नहीं होती है। ये अपाचे के साथ नहीं है, दिन हो रात हो कभी भी हो ये लड़ेंगे। बहुत खतरनाक, दुनिया के सबसे खतरनाक हेलीकॉप्टर्स में से एक है अपाचे, है ना। तो गजब की कैपेबिलिटी है, एकदम 100% प्रिसिशन अटैक्स होता है इनका, और स्टैंड ऑफ रेंज पे सीधा मारते हैं ये। मिसाइल्स लगा दीजिए इन हेलीकॉप्टर्स में, मिसाइल्स लगी होती हैं, साइड से निकलती है, ठीक है ना। वो आपने आयरन मैन 3 देखी होगी, ठीक है ना, उसमें देखा है ना, जब वो टोनी स्टार्क के ऊपर हमला होता है तो हेलीकॉप्टर से हमला होता है, ठीक है ना, उसमें अगल बगल मिसाइल लगी होती है। वैसे ही अपाचे में बगल में मिसाइल लगा दीजिए, anti tank guided missile, air to air missile हवा में ही मार देगी। पता है ना, मिसाइल एक तो सरफेस टू एयर होती है, जैसे कोई सरफेस पे है, ठीक है, मतलब सरफेस पे आपने मिसाइल दागी और सरफेस टू एयर मतलब एयर पे ही खत्म कर दिया, एयर टू एयर होती है, हवा में मिसाइल दागी हवा में खत्म कर दिया, फिर सरफेस टू सरफेस होती है, ठीक है, इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल होती है। अब खैर ये सब मैंने कवर किया, आप डीआरडीओ का मेरा लेक्चर देख लीजिएगा, मिसाइल कितने तरीके की होती है वो मैंने बताया है, ठीक है। तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये हेलीकॉप्टर्स, बहुत ही अटैकिंग हेलीकॉप्टर्स होते हैं, ठीक है। और ये जिन देशों के पास है उनकी military strength, air force strength बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो भारत ने 22 हेलीकॉप्टर्स की, 22 अपाचे हेलीकॉप्टर्स की डील साइन की थी, 5 रह गए थे, कोविड 19 की वजह से इसको ये डिले हो गया था। अब फाइनली बोइंग ने ये 5 हेलीकॉप्टर भी Indian Air Force को डिलीवर कर दिए हैं, ठीक है। तो हमारे लिए बहुत खुशी की बात है, क्योंकि इधर चाइना से वैसे ही आप देख रहे हैं कि टसल चल रही है, और चाइना देखिए वहां पे अगर लद्दाख की बात करें, हिमालयन रेंज की बात करें, तो हिमालयन रेंज में मुश्किल होता है हेलीकॉप्टर्स का काम करना, क्योंकि टेरेन ऐसी है। अब अपाचे का हमको फायदा यह है कि ये किसी भी टेरेन में काम कर लेगा, ठीक है ना, ये कोई भी चाहे कितनी मुश्किल टेरेन हो वहां पे भी ये जाके हमला करेगा, और वो भी 100% एक्यूरेसी के साथ। फायर कंट्रोल रेडार तक इसमें दिया है, बहुत सारे सेंसर्स भी हैं, तो ये हेलीकॉप्टर की जो कैपेबिलिटी है ये बहुत ज्यादा है, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि 15 चिनुक हेलीकॉप्टर्स भी, मिलिट्री हेलीकॉप्टर्स भी ये भी डिलीवर कर दिए हैं। तो ये जो पूरा बैच है ये कंप्लीट हो गया है, 22 अपाचे हेलीकॉप्टर का और 15 चिनुक हेलीकॉप्टर का। अभी मैंने आपको चिनुक हेलीकॉप्टर्स, ये हेवी लिफ्टर्स होते हैं, ठीक है ना, और ये Hindon air force air force station पे ये हेलीकॉप्टर जो है ये Indian Air Force को इन्होंने हैंड ओवर किए, ठीक है। और जैसा कि मैंने बताया इनको फ्लाइंग टैंक्स बोला जाता है, उड़ते हुए टैंक होते हैं, ये जो जमीन पे जैसे टैंक काम करता है ना, वैसे ही हवा में काम करते हैं, ठीक है।
और ये 22 हेलीकॉप्टर जो है यहाँ पे इसको स्प्लिट किया है, दो स्क्वाड्रन्स में इनको स्प्लिट किया है। एक तो पंजाब के पठानकोट में, क्योंकि पंजाब से पाकिस्तान का बॉर्डर लगता है और वहां से पाकिस्तान बहुत बदमाशियां करता है, तो इसीलिए एक हेलीकॉप्टर तो वहां पे डिप्लॉय किया हुआ कि कुछ भी खतरा हो तुरंत भेजो, नेस्तनाबूद कर दो जो भी हमला करे। दूसरा दोस्तों जोरहाट आसाम में इसको डिप्लॉय किया गया है। तो भैया आसाम, इधर चाइना काफी ज्यादा बदमाशियां करता है, तो यहां पे भी इनको डिप्लॉय किया गया है कि अगर चाइना कुछ बदमाशी करे तो इधर इन हेलीकॉप्टर्स को भेज दो। तो आप देख सकते हैं कि दोनों फ्रंट, एक तरफ पाकिस्तान और एक तरफ चाइना, दोनों साइड से ये लड़ सकते हैं। अब जैसा कि मैंने बताया, इनके पास एंटी टैंक मिसाइल होती है, टैंक को भी ये हेलीकॉप्टर्स मिनटों में खत्म कर सकते हैं और हाई माउंटेन टेरेन्स के लिए ही ये बना है। 1970 से ही ऑपरेशनल है, अमेरिका में ऑपरेशनल है। और सोवियत अफगान वॉर हुआ, उसके बाद फिर इराक में जो आप देख ही रहे हैं उसमें इन हेलीकॉप्टर्स ने बढ़िया दिखाई है, मतलब काफी एक्यूरेसी दिखाई है, ठीक है। बड़े ही, क्या मैंने बताया ना कि बड़े भरोसेमंद हेलीकॉप्टर्स हैं, ठीक है। उसके बाद इनका एडवांस्ड टारगेटिंग सिस्टम होता है, 100% एक्यूरेसी के साथ ये मारते हैं, ठीक है। 360 डिग्री कवरेज देते हैं, पूरा 360 डिग्री कवरेज, ये बहुत कम हेलीकॉप्टर्स में है, ठीक है। लेकिन इनका कवरेज पूरा 360, मतलब एक एक एरिया चप्पे चप्पे को ये सर्च कर सकते हैं, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है, रात में भी लड़ सकते हैं, है ना। हेलीकॉप्टर्स में रात में लड़ने की कैपेबिलिटी, जैसे हमारे पास लद्दाख जब कारगिल वॉर हुई थी तो अटैकिंग हेलीकॉप्टर्स की हमारे पास कमी थी, ठीक है। तो हमारे जो रेगुलर हेलीकॉप्टर्स थे उनको हमने अटैकिंग हेलीकॉप्टर्स में कन्वर्ट किया था, लेकिन ये स्पेशली लड़ाई के लिए ही बनाए गए। वैसे तो दोस्तों री आर्मामेंट अच्छी बात नहीं है, हमको डिसआर्मामेंट की तरफ जाना चाहिए कि जो हथियार है, अभी सिपरी की रिपोर्ट थी दोस्तों, दुनिया भर में साढ़े तेरह हजार न्यूक्लियर वेपन्स है, इसमें सबसे ज्यादा रशिया के पास है। हालांकि अच्छी बात यह है कि रशिया और अमेरिका ने अपने थोड़े थोड़े न्यूक्लियर वॉरहेड जो हैं उनको कम किए हैं। अभी टोटल साढ़े तेरह हजार है। कोल्ड वॉर के समय ये बहुत पहुंच गए थे, जो सोवियत और अमेरिका के बीच में ये कोल्ड वॉर जारी था, क्योंकि उसमें रीआर्मामेंट हो रहा था, लेकिन अब डिसआर्मामेंट हो रहा है। लेकिन दोस्तों खतरे की बात यह है कि अभी सिपरी ने यह बताया, अभी रिसेंट ये बताया कि पाकिस्तान ने अपने न्यूक्लियर वॉरहेड्स बना लिए हैं, ठीक है, बढ़ा लिए हैं। चाइना ने अपने न्यूक्लियर वॉरहेड्स दो सौ तीस से लेकर 240 तक, और ये न्यूक्लियर वॉरहेड्स, ये न्यूक्लियर वेपन जो होते हैं ना, छोटे छोटे टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स भी इनके पास हैं। ये क्या होते हैं, जो देश है वो कम बताते हैं, है ना, वो कम बताते हैं, होते ज्यादा हैं लेकिन वो बताएंगे कम, ठीक है। तो ये मान के चलिए अगर न्यूक्लियर वॉरहेड्स इतने बता रहे तो ज्यादा ही होंगे। भारत के भी न्यूक्लियर वॉरहेड्स बड़े हैं टेंशंस को देखते हुए, लेकिन ये न्यूक्लियर वेपन्स का, न्यूक्लियर वॉरहेड्स का बनना ये कोई अच्छी बात नहीं है, क्योंकि एक ही न्यूक्लियर वेपन काफी है पूरी दुनिया को खत्म करने के लिए, ये आप समझे। तो ये अब उसके बाद दोस्तों भारत जो है 17 देशों में शुमार हो गया है जिनके पास अपाचे हेलीकॉप्टर है, A H sixty four E अपाचे, ठीक है ना। और इन हेलीकॉप्टर्स को मॉडिफाई भी किया गया है Indian Air Force के हिसाब से, डिमांड एंड सप्लाई पे बेस्ड है। इंडियन गवर्नमेंट की, Indian Air Force की जो डिमांड थी उस हिसाब से बोइंग ने यहां पे डिलीवर किया है। ये दोस्तों सितंबर 2015 में ये कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, मल्टी बिलियन डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट था, ठीक है। और ये कॉन्ट्रैक्ट था कि अपाचे 22 अपाचे और 15 चिनुक हेलीकॉप्टर्स को आपको Indian Air Force को डिलीवर करना है। और ये 2020 में, जुलाई 2020 में जाके फाइनली पूरा हो गया, ठीक है ना। तो ये चीज है। और फिर जब डोनाल्ड ट्रंप भारत आए थे तो उन्होंने ये बोला था कि 6 हेलीकॉप्टर का कॉन्ट्रैक्ट तो उन्होंने इमीडिएट इंडिया और यूएस ने उस समय साइन किया था, ठीक है। तो अब एक तरीके से हमारा जो पूरा जो ये कमिटमेंट था अमेरिका का वो पूरा हो गया और फाइनली हमारे पास हेलीकॉप्टर्स आ गए हैं। तो बधाई हो आप सबको, हम और ज्यादा सुरक्षित हो गए और ज्यादा खतरनाक हो गए, ठीक। ये लेक्चर था, आई होप आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, देश सिद्धांत अग्निहोत्री।